Hello dosto, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका Sharma g k Reviews में। दोस्तों जैसे कि आपको पता है, Realme ने जो है एक नया स्मार्टफोन लॉन्च किया जिसका नाम है Realme Narzo 10A, जो कि Narzo series के अंडर जो है वो आता है, जिसकी पहली जो सेल है वो दोस्तों कल है, यानी कि 22 तारीख को। बट यहाँ पे दोस्तों आपको बता दूं, उससे पहले यहाँ पे जो है motorola ने जो है धमाका कर दिया है। Motorola ने एक स्मार्टफोन जो है वो लॉन्च कर दिया है, अंडर 10,000 कैटेगरी का बजट रेंज का स्मार्टफोन है जिसका नाम है दोस्तों moto G8 Power Lite। तो वो जो है आज इन्होंने यहाँ पे जो है वो लॉन्च कर दिया है और बहुत जल्द उसकी भी जो है फर्स्ट सेल है। अब यहाँ पे यार सबके मन में ये कंफ्यूजन है कि कौन सा फ़ोन जो है इन दोनों में से लिया जाए, कौन सा फ़ोन जो है वो ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों मैं आ गया हूँ यहाँ पे ये वीडियो लेके, जिसको देखने के बाद आपका ये सारा कंफ्यूजन जो है वो दूर हो जाएगा, क्योंकि आज की दोस्तों इस वीडियो में मैं जो है आपके लिए फुल डिटेल्ड comparison लेके आया हूँ Realme Narzo 10A versus Motorola का Moto G8 Power Lite। तो आप पूरी देखिएगा वीडियो, अगर अच्छी लगे तो जरूर से यार लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। फर्स्ट टाइम इस चैनल पर आए तो सब्सक्राइब करने के साथ साथ दोस्तों बेल आइकन भी दबा देना, तभी आपको मेरे आने वाली सारी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेंगी दोस्तों। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं यह वीडियो दोस्तों और बात करते हैं Realme Narzo 10A versus Moto G8 Power Lite। Video शुरू होने से पहले दोस्तों आपको बता दूं, ये जो है मेरे हाथ में जो स्मार्ट वॉच है जिसका नाम है अमेजफिट बेपलाइट, ये जो है मैं गिव अवे कर रहा हूं। ऑलरेडी मैंने यहाँ पे जो है वीडियो जो है वो डाली हुई है, अगर आपने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो जाइए जल्दी से यार पार्टिसिपेट कर लो। और साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो पे जो है अगर आप 500 लाइक्स दे देते हैं तो मैं यहाँ पे आपके लिए जो है moto G8 Power Lite की अनबॉक्सिंग भी बहुत जल्द जो है वो लेके आऊंगा। तो शुरुआत करते हैं दोस्तों सबसे पहले तो comparison की। दोस्तों आपको बता दूं, मैंने यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट जो है comparison किया है दोनों ही फोन्स का। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं display की। तो दोनों ही फोन्स में आपको जो है 6.5 इंच की HD plus resolution वाली IPS LCD display जो है वो देखने को मिलती है, जिसमें आपको जो है 20:9 का एस्पेक्ट रेशियो जो है वो देखने को मिलता है। अब बात करें अगर दोस्तों स्क्रीन टू बॉडी रेशियो की दोनों ही फोन्स की, तो यहाँ पे करीब करीब 90% आपको स्क्रीन टू बॉडी रेशियो जो है Realme Narzo 10A में देखने को मिल जाती है, वेयर एज करीब करीब 87% स्क्रीन टू बॉडी रेशियो आपको जो है Motorola का ये जो Moto G8 Lite, Moto G8 Power Lite है उसमें यहाँ पे जो है वो देखने को मिल जाती है। अगर बात करें स्क्रीन प्रोटेक्शन की, तो गोरिल्ला ग्लास 3 की प्रोटेक्शन आपको Realme Narzo 10A में देखने को मिल जाती है, वेयर एज ऐसी कोई भी प्रोटेक्शन आपको यहाँ पे जो है Motorola में नहीं देखने को मिलती। एज सच कुछ भी यहाँ पे जो है ऑफिशियली कंफर्म नहीं किया है Motorola ने। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो वो आता है दोस्तों design. Design वाइज आपको दोस्तों बता दूं, अगर बात करें सबसे पहले तो रियर साइड की, तो रियर साइड में जो डिजाइन आपको यहाँ पे देखने को मिलता है दोनों ही फोन्स में आपको यहाँ पे जो है वो पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक बिल्ड जो है वो देखने को मिलती है। वैसे तो डिजाइन दोनों के अच्छे हैं, दोनों अच्छे जो है ओवरऑल अच्छी लुक देते हैं, बट यहाँ पे जो है वो प्लास्टिक बिल्ड आपको जो है दोनों ही फोन्स में देखने को मिलती है। साथ ही साथ जो इनका जो फ्रेम है वो भी आपको यहाँ पे जो है मेटेलिक नहीं बल्कि प्लास्टिक फ्रेम आपको यहाँ पे जो है वो देखने को मिलता है। और अगर बात करूं दोस्तों कैमरा प्लेसमेंट की, तो वर्टिकली अलाइंड है तीनों के तीनों कैमरास।
दोनों ही फोन्स में तीन तीन कैमरास मिलते हैं, वर्टिकली अलाइंड आपको यहाँ पे जो है तीन कैमरास देखने को मिलते हैं और आपको रियर वाली साइड ही जो है फिंगरप्रिंट सेंसर की प्लेसमेंट भी जो है वो रियर वाली साइड ही देखने को मिलती है। बात करें अगर दोस्तों इसके थिकनेस की, तो यहाँ पे भी थोड़ा सा बाजी जो है वो रियलमी मार जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो रियलमी का नार्जो 10A है उसकी यहाँ पे थिकनेस जो है वो 8.95 mm है, वेयर एज आपको ये जो motorola का G8 power lite है। दोस्तों ऐसे करते हैं यार, इन दोनों फोन्स को इतना लंबा लंबा नाम लेने की बजाय मैं यहाँ पे जो है Realme Narzo 10A को रियलमी बुलाता हूँ और motorola का जो G8 power lite है उसको जो है motorola बुलाता हूँ, ठीक है, ऐसे चलेगा। तो यहाँ पे आपको जो motorola का ये जो फ़ोन है उसकी थिकनेस है 9.2 mm। वैसे दोस्तों ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, बट फिर भी बाजी मारता अभी तक जो है वो रियलमी दिख रहा है। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो वो है इन दोनों का वेट। तो यहाँ पे भी बाजी जो है वो रियलमी मार रहा है, क्योंकि नार्जो 10A का दोस्तों जो वेट है वो है 195 ग्राम्स का और जो motorola का ये जो फ़ोन है उसका वेट है दोस्तों 200 ग्राम्स। तो यहाँ पे भी सिर्फ 5 ग्राम का ही फर्क है, बट फिर से जो है बाजी जो है नार्जो 10A मार रहा है। अब बात करते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की, जो कि है इनका OS। तो यहाँ पे ये पॉइंट जो है वो काफ़ी मैटर करता है कई लोगों के लिए। तो दोस्तों आपको बता दूं जो रियलमी है नार्जो 10A है उसमें आपको यहाँ पे जो है वो एंड्रॉयड 10 लेटेस्ट जो एंड्रॉयड है वो आपको यहाँ पे जो है देखने को मिलता है। उसके ऊपर हालांकि रियलमी का अपना रियलमी UI जो है वो रन होता दिखता है। इसके अलावा दोस्तों आपको बता दूं जो motorola का G8 power lite है, अगेन से नाम लेना पड़ रहा है, तो motorola का ये जो फ़ोन है उसमें आपको यहाँ पे जो है वो एंड्रॉयड 10 नहीं बल्कि एंड्रॉयड 9 जो है वो देखने को मिलता है। कंपनी ने ऐसा अभी कुछ भी क्लैरिफाई नहीं किया कि कब जो है आपको एंड्रॉयड 9 से जो है एंड्रॉयड 10 का अपडेट जो है वो देखने को मिलेगा, बट फिलहाल के लिए आपको यहाँ पे जो है एंड्रॉयड 9 ही देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों आपको एक और अच्छी बात यहाँ पे motorola वाले फ़ोन की ये बता दूं कि यहाँ पे आपको एंड्रॉयड 9 तो मिल रहा है, बट यहाँ पे आपको जो है स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस जो है वो मिल रहा है। अपनी जो है इसकी कोई यूआई रन नहीं होती, बल्कि इसमें जो है आपको जो है प्योर स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस जो है वो देखने को मिलता है, जिसमें आपको जो है रेगुलर अपडेट्स वगैरह जो है वो टाइमली जो है वो मिलते रहेंगे। बट अगर आप रियलमी यूआई के फ़ैन हो या फिर आप लेटेस्ट एंड्रॉयड चाहते हो तो आप जो है Realme Narzo 10A के साथ में जा सकते हो। अब आता है दोस्तों सबसे तगड़ा पॉइंट जिसकी जो है सब लोग जो है वो वेट कर रहे थे, वो है दोस्तों इन दोनों का Processor, क्योंकि तगड़ा डिफरेंस जो है वो यहाँ पे है। इसके बाद एक और पॉइंट बोलूँगा उसमें भी जो है वो डिफरेंस है। तो यहाँ पे प्रोसेसर्स में यहाँ पे जो है वो तगड़ा डिफरेंस है। रियलमी का जो नार्जो 10A है उसमें आपको मीडियाटेक का ही, हालांकि दोनों में मीडियाटेक है, तो मीडियाटेक का आपको लेटेस्ट Processor जो है वो हीलियो का G70 Processor जो है वो देखने को मिलता है। वेयर एज आपको motorola के ये जो फ़ोन में moto G8 power lite में आपको यहाँ पे जो है उसमें आपको जो है मीडियाटेक का ही Helio P35 processor जो है वो देखने को मिलता है। हालांकि दोनों ही प्रोसेसर जो है वो ऑक्टा कोर प्रोसेसर हैं, दोनों ही प्रोसेसर जो है 12 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पे बेस्ड हैं, बट यहाँ पे कुछ कुछ यहाँ पे जो है वो डिफरेंस है। यहाँ पे वो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, वो यहाँ पे ये कि अगर आप एक ऐसा फ़ोन देख रहे हैं बजट सेगमेंट का जिसमें आपको सिर्फ और सिर्फ गेमिंग करनी है, गेमिंग और अच्छी परफॉर्मेंस अगर आपको चाहिए तो आपको जो है Realme Narzo 10A के साथ जाना चाहिए, क्योंकि ये जो G70 processor है वो लेटेस्ट प्रोसेसर है, क्योंकि यहाँ पे आपको माली का G52 GPU भी जो है वो देखने को मिलता है, जिसकी मदद से आप जो है अच्छी अच्छी गेमिंग भी कर सकते हैं, साथ ही साथ ओवरऑल परफॉर्मेंस जो है वो आपको अच्छी मिलेगी। बट अगर आपको जो है अच्छा बैटरी लाइफ चाहिए, अच्छा बैटरी बैकअप चाहिए, लो लाइट परफॉर्मेंस जो है वो कैमरा की अच्छी चाहिए, तो आप जो है motorola का moto G8 power lite उसके साथ यहाँ पे जो है वो जा सकते हैं। बट दोस्तों आपको बता दूं ओवरऑल जो परफॉर्मेंस जो निकल के आई है, ओवरऑल चाहे वो गेमिंग की बात करें या ओवरऑल ऐप्स वगैरह की सारी परफॉर्मेंस को लेके, अगर हम सिर्फ और सिर्फ प्रोसेसर को अगर कंपेयर करें तो यहाँ पे दोस्तों जो G70 है, जो Narzo 10A में है, वो यहाँ पे जो है वो बाजी मार जाता है। बट अभी रुक जाओ, अभी एक दो पॉइंट और देख लो कि कौन से जो है वो motorola वाले के जो है वो अच्छे हैं, तो उसके बाद ही अपना जो है वो मन बनाना। अब बात करते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की, तो वो है दोस्तों स्टोरेज। यहाँ पे जो है वो सीधा सीधा जो है वो motorola जो है वो बाजी मार जाता है। वो ऐसे कि यहाँ पे दोनों ही फोन्स में वैसे तो आपको एक एक वेरिएंट ही देखने को मिलता है, बट जो यहाँ पे motorola वाला फ़ोन है उसमें आपको चार जी बी चौंसठ जी बी का एक वेरिएंट जो है वो देखने को मिलता है, वेयर एज आपको Realme का जो Narzo 10A है, प्रोसेसर अच्छा होने के बावजूद भी आपको यहाँ पे जो है तीन जी बी बत्तीस जी बी वेरिएंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ तीन जी बी बत्तीस जी बी वेरिएंट ही आपको यहाँ पे जो है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पे जो है सीधी सीधी बाजी जो है वो motorola मार जाता है, क्योंकि यार अब नॉर्मली आप सोचो कि अगर आप कोई भी फ़ोन लेने जा रहे हो मार्केट में, हर एक के माइंड में यार यही होता है कि मिनिमम तो हमें यार चार जी बी चौंसठ जी बी वाला ही चाहिए, तो यार तीन जी बी बत्तीस जी बी वाला निकाल के क्या फ़ायदा। मतलब अगर आपने अच्छा प्रोसेसर भी उसमें दे दिया, ठीक ठाक गेमिंग भी उसमें हो जाती है, तो आपने तीन G B variant RAM variant ही क्यों रखा। एटलीस्ट चलो बत्तीस जी बी अगर आपने रोम रखनी थी तो एक वेरिएंट यार चार जी बी वाला भी रखते, ताकि जो गेमिंग लवर्स हैं वो अपनी स्टोरेज बढ़ा के चार जी बी उसमें रैम होती तो थोड़ा और अच्छा उनको जो है वो गेमिंग एक्सपीरियंस दोस्तों मिल जाता। बट फिलहाल के लिए दोस्तों जैसे कि आपको पता है कि Realme Narzo 10A जो है वो एक तरीके से Realme C3 का ही बड़ा भाई है। दो तीन चीज़ें जो है सिर्फ ऐड करी हैं Realme C3 में और बन गया है Realme Narzo 10A, अलग से एक मॉडल बन गया है। बट फिलहाल के लिए इस पॉइंट में बाजी मार रहा है दोस्तों motorola का G8 Power Lite। अब बात करते हैं दोस्तों अगले पॉइंट की, जहां पे अगेन जो है वो motorola जो है वो बाजी मार रहा है। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों कैमरास की। ये भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट सेगमेंट है। यहाँ पे वैसे दोनों फोन्स में आपको तीन कैमरा जो है वो बैक वाली साइड जो है वो देखने को मिल रहे हैं। फ्रंट वाली साइड आपको नॉच वाला जो डिज़ाइन है उसमें फ्रंट में जो है सेल्फी कैमरा जो है देखने को मिल रहा है। बात करें अगर Realme Narzo 10A के सेल्फी कैमरा की, तो यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा जो है देखने को मिलता है, अपर्चर f2.4 के साथ में।
हजम नहीं हुआ बिल्कुल भी। बट आपको motorola में जो है वो 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिलता है अपर्चर f2.0 के साथ में, मतलब कि सेल्फीज जो हैं आपकी motorola में यहाँ पे अच्छी आने वाली हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें रियर कैमरास की, तो जो तीन तीन कैमरास जो है वो रियर वाली साइड दिए गए हैं। अगर बात करें दोस्तों motorola की, तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल वाला मेन कैमरा, साथ ही साथ 2 मेगापिक्सल वाला डेप्थ सेंसर कैमरा और 2 मेगापिक्सल वाला आपको मैक्रो लेंस वाला कैमरा यहाँ पे जो है वो देखने को मिलता है। अगर बात करूँ दोस्तों यहीं Realme के Narzo 10A की, तो ये जो है वो पीछे रह जाता है motorola से, क्योंकि यहाँ पे अगर मेगापिक्सल की सिर्फ बात करें तो 12 मेगापिक्सल के साथ साथ में 2 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल के ऐसे कैमरास जो हैं आपको Realme Narzo 10A में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको Realme Narzo 10A में 120 FPS पे स्लो मोशन वीडियो रिकॉर्डिंग का भी सपोर्ट यहाँ पे जो है देखने को मिलता है। दोनों ही फोन्स में आप जो है फुल HD में रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, साथ ही साथ ब्यूटी मोड्स वगैरह और साथ ही साथ बोके इफेक्ट वगैरह आपको यहाँ पे दोनों ही फोन्स में देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो वो भी यहाँ पे काफ़ी तगड़ा पॉइंट है, बराबर ही है दोनों में। 5000 mAh battery आपको दोनों फोन्स में जो है देखने को मिलती है, साथ ही साथ 10 वॉट का चार्जर जो है आपको विद इन दी बॉक्स दोनों फोन्स में देखने को मिलता है। यहाँ पे एक चीज़ और ऐड करना चाहूँगा, वैसे तो दोनों में माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, बट यहाँ पे अगर यहाँ पे जो है टाइप सी होता तो और भी अच्छा होता। अब बात करते हैं अगले पॉइंट की, तो वो है दोस्तों कलर। ये दोनों ही फ़ोन जो है वो दो दो कलर ऑप्शंस में यहाँ पे जो है वो अवेलेबल है। अगर बात करें Realme Narzo 10A की, तो जो दो कलर अवेलेबल हैं वो है दोस्तों एक ब्लू और दूसरा है वाइट। ऐसे ही आपको जो है वो ब्लू के दो कलर वेरिएंट जो है motorola में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों कुछ और पॉइंट्स की अगर बात करूं बात करूं अगर ब्लूटूथ की, तो यहाँ पे जो ब्लूटूथ वर्जन है वो ब्लूटूथ वर्जन 5.0 आपको Narzo 10A में देखने को मिलता है, वेयर एज आपको motorola के फ़ोन में ब्लूटूथ 4.2 ही देखने को मिलता है। इसके अलावा दोस्तों आपको काफ़ी सारे सेंसर भी जो है वो दोनों फ़ोन में जो है वो देखने को मिल जाते हैं। एक और चीज़ जो यहाँ पे बोलना चाहूँगा, फेस अनलॉक का सपोर्ट एज ऑफ now आपको यहाँ पे जो है Realme के Narzo 10A में देखने को मिलता है, motorola वाले फ़ोन में आपको जो है वो नहीं देखने को मिलता है। अब बात करते हैं दोस्तों last but not the least point, तो वो है इसकी प्राइसिंग। जी हाँ, जैसे मैंने आपको बताया सिर्फ और सिर्फ एक ही वेरिएंट जो है Narzo 10A में लॉन्च किया गया है, तीन जी बी बत्तीस जी बी वेरिएंट, जिसका प्राइस जो है 8499 यानी कि करीब करीब पचासी सौ रखा गया है। वेयर जो motorola का moto G8 power lite है वो दोस्तों चार जी बी चौंसठ जी बी का एक ही सिंगल वेरिएंट उन्होंने भी लॉन्च किया है और उसका प्राइस भी काफ़ी दमदार यहाँ पे रखा है आठ हज़ार नौ सौ निन्यानवे यानी कि नौ हज़ार रुपये। तो यहाँ पे दोस्तों सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये के डिफरेंस में आपको यहाँ पे जो है motorola का ये फ़ोन जो है वो मिल सकता है चार जी बी चौंसठ जी बी मेमोरी के साथ, मतलब कि डबल रैम और डबल रोम के साथ में। अब आते हैं दोस्तों अपने कंक्लूजन पे कि आपको जो है वो कौन सा फ़ोन जो है वो लेना चाहिए या कौन सा फ़ोन जो है इन दोनों में से बेहतर है। अगर बात करें दोस्तों सबसे पहले तो Realme के Narzo 10A की, अगर आपको सिर्फ और सिर्फ ऐसा कोई फ़ोन चाहिए, अगर आपने गेमिंग करनी है हल्की फुल्की या आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए और अगर आप तीन जी बी बत्तीस जी बी वेरिएंट के साथ में संतुष्ट हैं, क्योंकि दोस्तों आपको बता दूं दोनों फ़ोन्स में आपको यहाँ पर जो है ट्रिपल स्लॉट भी देखने को मिलती है, मतलब कि आप अपना मेमोरी कार्ड जो है वो डेडिकेटेडली यहाँ पे लगा सकते हैं, दो सिम के साथ में चलता रहेगा आपका मेमोरी कार्ड भी टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक सपोर्ट करेगा। उससे क्या होगा दोस्तों, रोम तो बढ़ जाएगी बट रैम नहीं बढ़ेगी। अगर आप तीन जी बी रैम वेरिएंट के साथ में ऐसे संतुष्ट हैं तो जो है आप Realme Narzo 10A के साथ जा सकते हैं। साथ ही अगर आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए और साथ ही साथ आप अगर आपको जो है Realme का ही यूआई चाहिए तो, बट अगर आपको जो है motorola का ब्रांड नेम चाहिए, स्टॉक एंड्रॉयड एक्सपीरियंस चाहिए, ज़्यादा रैम ज़्यादा रोम चाहिए और आपको यहाँ पे जो प्राइसिंग भी जो है वो अच्छी चाहिए, और अगर आपने ज़्यादा गेमिंग नहीं करनी, नॉर्मल आपको डे टू डे यूजेज के लिए अगर आपको फ़ोन चाहिए, साथ ही साथ ओवरऑल लुक भी जिसकी जो है वो अच्छी हो, क्योंकि यहाँ पे जैसे कि कई लोगों को हो सकता है Realme का वो जो Realme का बड़ा सा जो लोगो शायद से वो कईयों को अच्छा ना लगे, पर्सनली मुझे तो वो चीज़ अच्छी नहीं लगी, बट अगर आपको जो है motorola का ब्रांड नेम चाहिए तो आप यहाँ पे जो है वो इसके साथ में जा सकते हैं motorola का moto G8 Power Lite। तो ये था दोस्तों मेरा जो है full comparison, full detailed comparison Realme Narzo 10A versus Motorola Moto G8 Power Lite का। उम्मीद है दोस्तों आपको ये पूरी वीडियो जो है वो अच्छी लगी होगी। अगर आप चाहते हो कि मैं यहाँ पे जो आपके लिए अनबॉक्सिंग लेके आऊँ moto G8 Power Lite की, तो इस वीडियो पे ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो लाइक कर दीजिए। साथ ही साथ दोस्तों चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लो, बेल बटन भी दबा देना ताकि आपको जो है आने वाले मेरी सारी वीडियो की जो है वो नोटिफिकेशन मिल सकें। मैं मिलता हूं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।